हेलो एवरीवन, आप सभी की लाइफ में एक ऐसा दिन ज़रूर आता है जिस दिन घर पे कोई भी सब्जियाँ नहीं रहती सिवाय आलू के। बस उसी दिन का फ़ायदा उठा के आपको बनानी है ये लाजवाब रेसिपी दम आलू। रेसिपी का पहला स्टेप है आलू को बॉईल करना नमक के पानी में। इसके लिए मैंने लिए हैं नौ आलू छोटे साइज़ के, इन्हें बॉईल करने के लिए रख दिया है। जब तक ये बॉईल हो रहे हैं तब तक बना लेंगे हम ग्रेवी का मसाला। इसके लिए पैन में डालेंगे एक छोटा चम्मच तेल, कुछ खड़े मसाले जैसे काली मिर्च, सौंफ, इलायची, दालचीनी और बड़ी इलायची। मसालों की मात्रा थोड़ी सी कम ही रखेंगे जिससे ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी ना हो। सौंफ की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रखेंगे। मसालों को आधा मिनट भुनने के बाद इसमें डाल देंगे एक प्याज। अगर आप बड़े साइज़ का प्याज डाल रहे हैं तो एक डालें, छोटे साइज़ के दो प्याज लग सकते हैं। और साथ ही डाल देंगे दो टमाटर। इस सब्ज़ी में प्याज के मुकाबले टमाटर ज़्यादा डलता है। बस इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मशी होने तक पकाएंगे। जब ये पक जाएगा तो इसे ऐसे दूर दूर फैला के रख देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। हाँ, इसे पकाते पकाते इसमें चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डालना ना भूलें। बस लहसुन की कलियाँ इसमें आखिरी में डालेंगे जिससे कि उसका जो रॉ फ्लेवर होता है वो इस मसाले में रहे। मसाला ठंडा होते ही इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ हमारे आलू भी बॉईल हो चुके हैं। बस आलू को हम गैस पर से उतारेंगे और इन्हें छील लेंगे। तो इस तरह से हम सारे आलू को एक एक करके छील लेंगे। छीलने के बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है इसे प्रिक करना, यानी कि कांटे वाले चम्मच से इसमें इस तरह से छेद करना जिससे कि इसमें सारे फ्लेवर अंदर तक चले जाएँ। तो आलू फ्राई हो चुके हैं, हमारा पैन एकदम साफ था, सिर्फ मसाले भुने तो हम सेम पैन का इस्तेमाल करेंगे। इसमें डालेंगे तीन चम्मच तेल और उसमें एक एक करके आलू को डाल देंगे। तो तेल की मात्रा इतनी रखनी है जिससे कि आलू शैलो फ्राई हो जाए। आपको ज़रूरत पड़े तो आप चार चम्मच भी डाल सकते हैं। इस तरह से आलू को किसी फ्लैट बर्तन में रखें जिससे कि इसमें कम से कम तेल में अच्छे से कोटिंग आ जाए। तो जब आलू एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाए इन्हें फ्लिप कर देंगे। अभी से ये टेम्पटिंग नज़र आ रहा है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है और देखने में तो ये पूरा एग करी जैसा नज़र आता है। बस ज़्यादा बातें ना करते हुए चलते हैं आगे। तो हमारे आलू भी दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, इन्हें हम पैन से बाहर निकाल देंगे। तो अभी भी पैन में थोड़ा सा तेल बाकी है, इसका भी हम आगे इस्तेमाल कर लेते हैं। तो आलूओं को रख देंगे साइड पे और जो तेल बचा हुआ है उसी में हम डाल देंगे हमारा ग्राइंड किया हुआ मसाला जो हमने स्टार्टिंग में बनाया था। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप, जार में पानी डाल के मसालों में ऐड करना। अब इन मसालों को भूनेंगे। इन्हें भूनने के साथ साथ ही इसमें कुछ ड्राई मसाले भी डाल देंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर। तो दम आलू हमेशा माइल्ड होते हैं, बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाए जाते हैं, इसीलिए इसमें मसाले में सौंफ की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो इसीलिए मिर्ची थोड़ी सी हिसाब से डालें जिससे कि बच्चे भी इसे इंजॉय कर पाएँ। तो सारे ड्राई मसाले ऐड करने के बाद अब इस मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये पूरा ड्राई ना हो जाए और इसमें तेल अलग ना हो जाए, क्योंकि इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट तो पड़ते नहीं है, सारा मैजिक है इसे भुनने का। इसे भुनने के साथ साथ ही इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर देंगे। तो सारा मैजिक आपके हाथों का है, जितना अच्छा आप इसे भुनेंगे उतना ही टेस्टी ये बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए पूरा ड्राई हो चुका है। जब ये पूरा ड्राई हो जाए तो इसमें एक कप दही डाल देंगे और डालते ही इसे ज़ोर ज़ोर से चला लेंगे।
दही को लगातार चलाएँगे जिससे कि दही फटे ना और करी बिल्कुल स्मूथ बने। अगर आपको थिक ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। तो ये इस तरह से कुछ नज़र आएगा। अब आप इसे चलाना बंद कर सकते हैं। एक एक करके इसमें डालें सारे फ्राई किए हुए आलू और आलूओं के साथ इसे ढक कर पकाएँ। तो वीडियो में जो ढक कर पकाने वाली क्लिप है वो मेरे पास नहीं है, पर मैंने इन्हें ढक के पकाया था। आप भी इसे एक बार चलाने के बाद ढक कर पकाएँ और उसके बाद इसे 10 मिनट तक ऐसे ही पकने के बाद इसमें डालें खूब सारा हरा धनिया। इसमें मैंने पानी भी ऐड किया है वन फोर्थ कप। तो इस तरह से आपका दम आलू जल्दी से बनकर तैयार हो जाएगा। बस गैस को बंद कर दीजिए और एक बार चला लीजिए जिससे कि सारे फ्लेवर आपस में मिल जाएँ। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, मलाई भी डाल सकते हैं, लेकिन इसे सिंपल रखने के लिए मैंने ये सारी चीज़ें अवॉइड की हैं, क्योंकि डेली बेसिस पे अगर आपको कुछ खाना होता है तो उसे लाइट ही बनाना चाहिए। तो अगर मेरी ये कम सामग्री वाली आलू की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. Have a nice day.